बच्चे भगवान का रूप होते हैं। कई बार ऐसी बातें बोलते हैं कि जीवन को नई दिशा मिल जाती है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ Anuj Sharma. एक छोटा सा प्यारा सा किस्सा आपको सुनाता हूँ। बड़ी कमाल की कहानी है, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा इससे। एक बार हुआ यूँ कि एक माँ बेटा थे। माँ बड़ी गरीब थी, राशन लेने गई एक दुकान पर। माँ राशन ले रही थी और बच्चा जो है वो तो बच्चा है, उसकी नज़र थी टॉफी के डब्बे पर। दुकानदार ने देखा कि बच्चा लगातार टॉफी के डब्बे को देखता जा रहा है। दुकानदार को लग रहा था कि इसकी माँ इसको टॉफी खरीद के देगी नहीं। तो दुकानदार ने बच्चे पर दया दिखाई। उसने ढक्कन खोला और बच्चे को बोला कि ले बेटा, टॉफी निकाल ले इसमें से। बच्चे ने मना कर दिया। उसने दूसरी बार बोला, बेटा टॉफी ले ले। बच्चे ने फिर मना कर दिया। तो माँ ने कहा कि बेटा ले ले, अंकल दे रहे हैं तो। बच्चे ने फिर मना कर दिया। अब दुकानदार को लगा कि बच्चा शर्मा रहा है, बच्चे को डर लग रहा है शायद। तो दुकानदार ने अपने हाथ से टॉफी निकाली और बच्चे के हाथ में रख दी। बच्चे ने ऐसे दोनों हाथ कर लिए, दोनों हाथों में टॉफी ली, अंकल को थैंक यू बोला। अब माँ बेटा जब चले गए तो माँ ने पूछा कि बेटा, जब अंकल पहले ऐसे डब्बा दे रहे थे और तुझे कह रहे थे ले बेटा ले ले, तो तूने क्यों नहीं लिया और बाद में तूने ले लिया, ऐसा क्यों किया? बच्चे ने बड़ा खूबसूरत जवाब दिया। बच्चे ने कहा कि माँ, यदि मैं अपने हाथ से टॉफी लेता तो मेरे तो छोटे छोटे हाथ हैं, तो दो चार टॉफी आती, लेकिन जब अंकल ने दी तो मैंने ऐसे दोनों हाथ कर लिए और अंकल ने कितनी सारी टॉफी मुझे दी। दोस्तों, बस ये कमाल की समझने की बात है। जब हम अपनी मर्जी से जिद करते हैं, ईश्वर से बोलते हैं कि नहीं ये दे, ये दे, ये दे, तो इतना सा ही हाथ में आएगा। वो ईश्वर तो देने वाला है, उसने पूरा ब्रह्मांड बनाया, पूरी दुनिया को सब कुछ देता है वो। इसलिए उसकी मर्जी से चलो, जो वो देना चाहता है वो लो। वो आपको बहुत कुछ देना चाहता है, क्योंकि आप अपनी मर्जी से सिर्फ इतना ले पाएंगे। अपना पात्र बड़ा करो, वो आपको बहुत कुछ देना चाहता है। आपकी इच्छा बड़ी रखो, क्योंकि उसके पास सब कुछ है आपको देने के लिए। वो दुनिया का मालिक है, पूरे ब्रह्मांड का मालिक है, उसने सब कुछ आपके लिए ही बनाया है। इसलिए हमेशा अपनी ख्वाहिशें बड़ी रखो, अपनी इच्छाएं बड़ी रखो और अपना कर्म जो है हमेशा बड़ी ईमानदारी से करो। देखना आपको आपकी इच्छा से, आपके सपनों से अधिक जरूर मिलेगा। ईश्वर हमेशा आपके साथ है। वो जानता है कि आपको किस वक्त किस चीज की जरूरत है। उस भरोसे को कमजोर मत होने दो। विश्वास रखो, आपकी इच्छाओं से अधिक आपको मिलेगा ही मिलेगा। इसलिए हमेशा खुश रहो, आपके सारे सपने पूरे होंगे, आपकी सारी ख्वाहिशें पूरी होंगी। अपना ख्याल रखो, मस्त रहो। हरे कृष्ण।